लो एप्रिवान, वेल्कम टो आवार चेनेल इस्टाडी बाइब्स आजके आमी आबारो नियेश एच्छी पोलिटी सिरीस आजके होबे पार्ट फाइब आगेर चाट्टा पार्ट जोदी देखार इच्छा हो ताहले आपनारा प्लेलिस्टे गिए देखेने बेन ताहले चलू नाशकेर वीडियो ती स्कारड करी फर्स्ट क्वेस्ट्टण अमादेर जए फार्णामेटल राइट्स आ चेह मूली कोदिकार आमादेर देशे जोतो ज़ान सिटिजन आचे है डोलिकरिय निया चलचुतिं के पाशर्कों सर्प नने उन डवर्यसा लोग्युत चगंट अलद के港 Miles जे fundamental rights गुलो देवा आचे इखाने option होलो option a part 4 option b part 2 option c part 3 option d part 4 तो आमादेर जे fundamental rights गुलो आमादेर constitution एर part 3 ते आचे part 3 ता होले answer होबे option c part 3 आमादेर constitution एर part 3 ते आमादेर fundamental rights गुलो देवा आचे जे गुलो आमादेर total fundamental rights आचे छोई टी जेखन constitution टा बारानों होए छीलो गठनकरा लेखा होए छीलो तोखन total 6 आमादेर fundamental rights छीलो तार परे right to property एक्टा fundamental rights शेता amendment करे शेता delete करा होए छे एखन आमादेर total 6 ती fundamental rights आचे ए fundamental rights गुलो आमादेर constitution एर part 3 ते देवा एखन next question articles 14 to 18 of the Indian constitution deal with which of the following rights मीचे देवा rights गुलो थेके कुन राइटी article 14 थेके 18 एर मदे देवा एजे 25 ता parts आचे आमादेर constitution ए सेटार आंदारे आबार आर्टिकल आचे सेटार आंदारे आर्टिकल आचे एट प्रेजन्ट आमादेर total एबाउट 465 आर्टिकल्स आचे एबाउट ठीकाचे एट 25 पार्ट्सेर मदे बारोटा schedule आचे आर एट एबाउट 465 आर्टिकल्स आचे तो एज़े आर्टिकल 14-18 एई आर्टिकल 14-15-16-17-18 एई पाच्टी आर्टिकल्स कुन राइट निये दिल करे option A. right to equality, right to freedom, option C. right against exploitation, option D. right to constitutional remedies एखाने आंसार होलो option A. right to equality अने कने क्समो एरकमो प्रष्णा आशे जे right to equality जन्न कतो टा आर्टिकल्स कुन आर्टिकल्स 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 आचे तो आंसार होवे पाच्टी 14-15-16-17-18 ठीकाचे next question हलो Q3. The fundamental rights are option enforceable by the courts, option B justiciable in nature, option C not enforceable by the courts, option D both A and B Q3. The fundamental rights are option enforceable by the courts, option B justiciable in nature, जेकुनक जन मानुसेर जखन fundamental rights गुलो जखन खर्बो करा होई, एई rights जोदी आघात होई, rights जोदी क्यों केरे ने, तोखन की मानुस्रा एई fundamental rights पावार जोन्नो की कोर्टे जेते पारे, justice की पेते पारे शेता, और option C होलो not enforceable by the courts, तो एखाने आंसार होवे option D both A and B, option D answer both A and B, जोखन आमादेर fundamental rights खर्बो होवे, आमादेर अधिकार गुलो जोखन खर्बो होवे, तोखन आमरा कोर्टे गिए अपिल करते पारी, और court शेतार उप्रे justice दिते पारे, शेताई होलो इखाने आंसार, option D both A and B, enforceable by the courts, और justiciable in nature, एखन नेक्स्ट क्वेस्टन होलो, question number 4, which of the following rights can be issued by the Supreme Court for the restoration of citizens' rights, जोखन citizens एर fundamental rights खर्बो होई, तोखन सुप्रीम कोर्टेर दारा कीचु, reads issue करा होई, तो A reads कुलो की, निचे देवा option थेके, कुन गुलो से reads, option A हिब्यास करपास, option B मेंडा मास, option C prohibition, option D all of the above, एखाने आंसार होबे option D, all of the above, जोखन आमादर fundamental rights खर्बो होई, तोखन सुप्रीम कोर्टेर दारा कीचु, reads issue करा होई, शेगुलोर मुद्दे आचे, हिब्यास करपास, मेंडा मास, पोहीबिशन, सार्टियोरारी, को वारेंटो, एई पाच्टी, reads, सुप्रीम कोर्ट, इसु करे, जोखन fundamental rights गुलो, होले next question है, question number 5, according to whom the directive principles of state policy is a noble feature of the Indian constitution, कार मोते is a directive principles of state policy जे आमादर constitution आचे, शेगुलो कार मोते एक्टा, noble feature, आमादर constitution एर noble feature हिशाबे, directive principles गुलो के, के भाबेन एगुलो जे noble feature, option A, dr. आजंद्र प्रशात, option B, dr. बियार आमबेद कर, option C, पंडित जोवाहरलाल नहरू, option D, नानबदा एवाद, एकाना answer होबे option B, dr. बियार आमबेद कर, dr. बियार आमबेद करेर मोते, directive principles of state policy गुलो, आमादर constitutional एक्टा, noble feature, next question, which part of the Indian constitution, deal with the directive principles of state policy, जेरोकों मामड़ा आगे जानलाम, fundamental rights गुलो, constitutional part 3 ते थाके, शेरोकों, directive principles of state policy आलेक्टा, part ते थाके, तो कुन पार्टेर मोद्धे, directive principles of state policy गुलो थाके, option A, part 1, option B, part 2, option C, part 3, option D, part 4, इखाना answer होबे option D, part 4, आमादर constitutional पार्ट 4, आमादर constitutional पार्ट 4, ए, directive principles of state policy गुलो देवा, next question, question number 7, which part of the Indian constitution, deals with the fundamental duties, जेरोकों, आमादर constitution आमादर के fundamental rights दिये छे, शेरोकों, आमादर constitution ए, किछु, fundamental duties हो देवा, कारण होलो, जेकुनो एक्टा अधिकार आमादर भूग करते होले, शेटार आगे आमादर, शेटार पती, कर्टोइबबटा पालोन करा उचित, कर्टोइबबटा पालोन करले, जेकुनो जिनिशेर पती, आमरा जोदी आगे कर्टोइबबटा पालोन करी, तार परे आमरा अधिकार टा भुग कोरा रो अधिकार थाकें तो आमादेर Constitution ए Fundamental Duties गुलो देवा किन्तु एई Fundamental Duties गुलो जखन आमादेर Constitution तोईरी कोरा होये छिलो तोखन आमादेर Constitution ए Fundamental Duties गुलो छिलो ना शेगुलो परबर्तिते एट कोरा होये छे तो इखाने Option होलो Option A Part 1, Option B Part 2, Option C Part 4A, Option D Part 5 तो आमादेर Constitution एर Part 4 एते Fundamental Duties गुलो देवा आंसार होलो Option C आमादेर Constitution एर Part 4A, Directive Principles of State Policy देवा आर Part 4 एते Fundamental Duties गुलो देवा किचु किचु क्रिटिक्स आछेन जहारा एई Fundamental Duties गुलो Part 4 एते देवार जन्नो किटिसाइस कोरेन कारोन ताहारा भाबेन जे Fundamental Duties, Fundamental Rights गुलो जहेतु Constitutional Part 3 ते देवा ताहोले Part 3 एते एई Fundamental Duties गुलो देवा जलोरी छिलो एरोको मने क्रिटिक्स रा भाबेन किन्तु जाई हो प्रेक्टिकेली फेक्ट होलो पार्ट 4 एते Fundamental Duties गुलो देवा Part 3 ते Fundamental Rights Part 4 ए दिरेक्टिक्टिक्टिक्स अव स्टेट पोलिशी और Part 4 एते Fundamental Duties Question No.8 Through which Amendment the Fundamental Duties we are included in the Constitution of India एई जे Fundamental Duties गुलो आमादेर कॉंस्टिक्टिक्टिक्स अट कोरा हो छिलो सेता कून Amendment एर दारा एट कोरा हो छिलो Option A. 40th Amendment Option B. 41st Amendment Option C. 42nd Amendment Option D. 46th Amendment एखाना अंसार होलो option C 40 second amendment आगेर बीडियो तामी बले छिलाम एक्टा amendment आछे जटा के आमरा mini constitution बली एई जे 40 second amendment के आमरा mini constitution बली कारण एई amendmentे अने किछु points आमादेर constitution एट कोरा होए छिलो आर अने किछु delete कोरा होए छिलो तार मध्धे एई जे एक्टा fundamental duties गुलो 42nd amendment आमादेर constitution एट कोरा होए छिलो किन्तु original constitution ए fundamental duties गुला छिलो ना ठीका चे next question होलो question number 9 which committee recommended the inclusion of fundamental duties in the constitution of India कुन कमिटी ए एजे fundamental duties गुला आमादेर constitution एट कोरा जन्न रिकोमेंड कोरे छिलो option a soren sing committee option b दा सरकारिय कोमिशन option c both a and b option d नानब दा एबाब एखाने answer होबे option a soren sing committee ए एजे आमादेर constitution ए fundamental duties गुलो एट कोरा जन्न रिकोमेंड कोरे छिलो next question which article of the constitution contains the fundamental duties आमादेर constitution एर कुन article a fundamental duties गुलो देवा article 50 option b article 20 option c article 51 a option d article 51 एखाना answer होबे option c article 51 a article 51 a ते आमादेर constitution एर fundamental duties गुलो देवा आच्छा आज के दोस्टी question निखाने शेयर शलो आर वीडियो टी जोदी आपनादेर भारो लागे लाइक शेयर कर बेन आर चेनल टा सब्सक्राइब कर बेन आर आगेर वीडियो गुलो जोदी देखार इच्छा होई ता होले प्लेलिस्टे गी आगबार चेकाउट करें नाबेर दन आर बात